Student okay biology YouTube channel पर आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम कक्षा अपने बारह का सेकंड चैप्टर का एक और महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है परागकण और परागकण की संरचना। तो परागकण होते क्या हैं, तो इससे पिछले वाले वीडियो तक हम ये समझ चुके हैं कि जैसे पुंकेसर होते हैं, पुंकेसर के शीर्ष पर गुंडीनुमा परागकोश पाया जाता है। इस परागकोश के अंदर बीजाणुजन ऊतक होता है और बीजाणुजन ऊतक की कुछ कोशिकाएं गाढ़े जीव द्रव्य वाली होती है और लघु बीजाणु मात्र कोशिकाओं का कार्य करती है। लघु बीजाणु मात्र कोशिका, जिनको पराग मात्र कोशिका भी हमने कह दिया था। इसमें जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो लघु बीजाणु बनते हैं। और हमने ये भी कहा था कि एक लघु बीजाणु मात्र कोशिका चार लघु बीजाणु का निर्माण करती है और चारों लघु बीजाणु है वो चतुष्क के रूप में व्यवस्थित रहते हैं। जैसे द्विबीजपत्री होते हैं तो उन, उनके लिए एक चतुष्कोणीय चतुष्क होगा और एक बीजपत्री होते हैं उनके लिए समद्विपार्श्वीय चतुष्क होगा। तो इनके बीच में कैलोज की भित्ति है, धीरे धीरे कैलोज की भित्ति कैलेज एंजाइम से गल जाएगी, टेपिटम के द्वारा कैलेज एंजाइम बनेगा और ये है फिर ये परागकण मुक्त हो जाएंगे इस तरह से। जब ये लघु बीजाणु मुक्त हो जाएंगे तो हम इनको कह देंगे परागकण। क्या कह देंगे? परागकण। तो देखिए ये जो पराग पुंकेसर है, ये पुंकेसर खुद द्विगुणित होता है, परागकोश द्विगुणित होता है, बीजाणुजनक ऊतक द्विगुणित होता है, लघु बीजाणु कोशि मातृ कोशिका भी द्विगुणित होती है। पहली बार अगुणित संरचना बनी है लघु बीजाणु। और लघु बीजाणु जब मुक्त हो जाते हैं तो हम उनको परागकण कहते हैं। तो परागकण पहली एन संरचना बनी है जिसमें गुणसूत्र आधे हो चुके हैं, इसलिए इसको हम लघु बीजाणु जो कि मुक्त होकर परागकण बना चुके हैं, यानी गोल गोल होकर परागकण कहलाएंगे। तो इस कारण हम ये कहेंगे कि इस द्विगुणित पीढ़ी पर भी ये जो बीजाणुद्भिद पीढ़ी चल रही है, इस पर पहली बार नर ये जो युग्मकोद्भिद पीढ़ी आई है वो भी नर वाली, तो ये नर युग्मकोद् पीढ़ी की प्रथम कोशिका होता है। नर युग्मकोद्भिद पीढ़ी की प्रथम कोशिका कौन है? परागकण, क्योंकि यहीं से नर युग्मकोद्भिद की शुरुआत होती है, प्रारंभ होता है। ये उस पीढ़ी का प्रतिनिधित्व करेगा और इसके विकसित होने से नर युग्मकोद्भिद का विकास होने वाला है। तो देखिए हम इसको पढ़ते हैं, इसकी संरचना भी देखते हैं। तो देखिए परागकण नर युग्मकोद्भिद, नर युग्मकोद्भिद पीढ़ी कैसी होती है? एन होती है, ये अगुणित होती है, तो उस नर युग्मकोद्भिद का प्रतिनिधित्व करता है। हम ये भी कह सकते हैं कि परागकण नर युग्मकोद्भिद पीढ़ी की प्रथम कोशिका को निरूपित करता है। परागकण सामान्यतः गोलाकार होते हैं। ये परागकण जो बनते हैं प्राय गोलीय या गोलाकार ही होते हैं। अब इन ये गोल होते हैं, इस कारण इनका व्यास है वो बहुत ही कम होता है, लगभग 25 से लेकर 50 माइक्रोमीटर तक इनका व्यास होता है।
भिन्न भिन्न जातियों के पादपों में इनकी आकृति, इनका आकार, इनका रंग रूप भी भिन्न भिन्न होता है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि सब परागकण एक जैसे नहीं होते हैं, उनकी आकृति अलग अलग होती है, आकार भी अलग अलग होता है और उनका रंग और रूप भी अलग अलग होता है। तो जैसे कीट परागित जो परागकण होते हैं वो अलग रंग रूप के होते हैं। इसके अलावा जो सामान्य भौतिक विधियों से जो परागित परागकण है वो अलग उनकी संरचना होती है। वायु परागित परागण की संरचना या बनावट, उनका रंग रूप अलग होता है। तो इस तरह से इनका जो आकृति, आकार, रंग रूप है वो भी अलग अलग जातियों के पादपों में अलग अलग होता है। अब पढ़ रहे हैं अपन परागकण की संरचना। तो परागकण की संरचना पढ़ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट संरचना। देखिए परागकण क्या होता है, एक गोलाकार स्ट्रक्चर होती है। परागकण क्या है, एक गोलाकार। इसमें होता क्या है, तो देखिए सबसे पहले अपन इसकी एक परागकण जो होता है उस पर एक एक भित्ति पाई जाती है जो दो भागों में बटी रहती है। जैसे ये इसके ऊपर एक भित्ति है, ये बहुत ही लचीली भित्ति पाई जाती है इसके ऊपर, जिसको अपन आंतरिक भित्ति कहेंगे। और इसके ऊपर एक कठोर भित्ति और पाई जाएगी जिसको हम बाह्य भित्ति कहेंगे। तो ये बाह्य भित्ति होती है। कुछ जगह पर ये बाह्य भित्ति नहीं पाई जाती है इस तरह से। तो ये इसके चारों ओर बाह्य भित्ति और पाई जा रही है, कुछ जगह पर ये नहीं पाई जाएगी। तो जैसे ये बाह्य भित्ति है, तो ये एक परागकण है। तो इस परागकण की जो ये स्पष्ट रूप से एक भित्ति से घिरा हुआ है और ये भित्ति दो भागों में बटी हुई है। ये जो आपको उबड़ खाबड़ कांटेदार जो भित्ति दिखाई दे रही है, इस कांटेदार भित्ति को हम कहते हैं बाह्य चोल। इसको क्या कहेंगे, बाह्य चोल। ये बहुत ही स्पेशल पदार्थ एक होगा स्पोरोपोलेनिन, उससे निर्मित रहेगा। और इसमें देखो ये कुछ गुहाएं भी है, खाली जगह भी है, इनके अंदर प्रोटीन भरा हुआ रहेगा। इनके अंदर क्या भरा रहेगा, इसके अंदर यहाँ पर प्रोटीन भरा हुआ रहेगा जो कि टेपिटम कोशिकाओं द्वारा निर्मित होगा। तो ये एक तरह से इसको बना लेते हैं हम। ये हो गया इसका बाह्य चोल। तो ये तो हो गया इसका बाह्य चोल। तो इसको हम कह देंगे जो सबसे बाहरी परत होती है उसको तो हम कहेंगे बाह्य चोल। क्या कहेंगे उसको, बाह्य चोल, या इसको अंग्रेजी में कहेंगे अपन एक्साइन। और ठीक है इसके जो अंदर वाली जो परत आपको दिख रही है बहुत, ये जो बाह्य चोल होता है ये बहुत ही कठोर होता है और बहुत ही स्पेशल पदार्थ स्पोरोपोलेनिन का बना हुआ जो अपन इसके वर्णन में देखेंगे, ये कठोर परत होती है। ठीक इसके नीचे जो परत होती है उसको हम कहेंगे अंतःचोल। क्या कह देंगे उसको, अंतःचोल। ये इसको अपन इंटाइन कहेंगे। और ये जो है ये एक कोमल परत होती है, लचीली होती है, कोमल होती है, मुलायम होती है। इसके अंदर है ये जीवद्रव्य भरा हुआ है, अब इसके अंदर जो जीवद्रव्य है उसके अंदर दो तरह की, एक परिपक्व परागकण में दो कोशिकाएं पाई जाती है। तो एक कोशिका तो बिल्कुल तर्कुरूपी होगी अंडाकार आकृति में या कृमि रूपी, और उसके अंदर एक अंडाकार केंद्रक पाया जाएगा, ये एक कोशिका होगी। और दूसरी कोशिका जो ये आपको बड़ी वाली दिख रही है, इसका जो केंद्रक होगा वो भी अनियमित आकार का केंद्र होगा, जैसे इसके अंदर केंद्रक है, इसके अंदर कुछ बड़ी रिक्तिकाएँ भी पाई जाएगी। तो जो ये जैसे ये इसके अंदर केंद्रक है, ये इसके अंदर केंद्र हो गया, ये इसके अंदर केंद्र हो गया। तो इस तरह से इसमें अंदर की तरफ दो तरह की कोशिकाएं पाई जाएगी। ये जो है बड़ी कोशिका दिख रही है आपको ये पूरी, और इसके अंदर एक छोटी कोशिका और तैरती हुई रहती है। इस बड़ी कोशिका को तो हम कहेंगे कायिक कोशिका, कायिक कोशिका एक परिपक्व परागकण की बात है ये, ये तो होती है कायिक कोशिका। और इसके अंदर एक तर्कुरूपी या कृमि रूपी कोशिका और तैरती रहती है, जिसको हम जनन कोशिका कहेंगे, जनन कोशिका। ये दोनों कोशिका महत्वपूर्ण है। तो ये तो बड़ी वाली जो सबसे बड़ी दिख रही है, जिसमें कोशिका द्रव्य भी बहुत ज़्यादा है, अन्य प्रोटीन वगैरह भी ज़्यादा है, और इसका केंद्रक भी अनियमित आकार का है, गोल नहीं है। ये इसका क्या है, जनन कोशिका, ये जो है ये काय कोशिका का केंद्रक है। ये क्या है, काय कोशिका का केंद्रक। और इसके अंदर ये केंद्र किसका है, ये जनन कोशिका का केंद्र है। इस तरह से इसके अंदर दो कोशिकाएं हो गई और दो ही केंद्रक हो जाती हैं। और इसके अलावा इसके अंदर ये पादप की कोशिका है, इसलिए इसमें रिक्तिका भी पाई जाएगी। अब देखिए इसकी बाह्य जो परत है उसको तो अपन बाह्य चोल कह रहे हैं। ये कठोर होती है और बहुत ही स्पेशल पदार्थ स्पोरोपोलेनिन की बनी होगी। कुछ जगह पर ये स्पोरोपोलेनिन नहीं है, जैसे ये, ये जगह, ये जगह, ऐसी जगहों को हम कहेंगे ये जहाँ पर स्पोरोपोलेनिन नहीं है उस, उस जगह पर एक विशेष प्रकार के छिद्रनुमा संरचनाएं बन जाती है, छिद्र बन जाते हैं। उन छिद्रों को हम कहेंगे जनन छिद्र। क्या कहेंगे, जनन छिद्र। तो इस तरह से ये एक परागकण की संरचना बन जाती है कि परागकण पर एक स्पष्ट भित्ति होती है। ये भित्ति दो भागों में बटी रहती है। बाहरी भित्ति को बाह्य चोल कहते हैं, ये कठोर होती है, ये कांटेदार, धारीदार या अन्य डिजाइन लिए हुए होती है। ये इसलिए ये इसलिए होती है ताकि ये वर्तिकाग्र पर आसानी से स्टे कर सके, रुक सके। इस ये जो बाह्य चोल होती है ये कठोर परत होती है, ये एक स्पेशल पदार्थ स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है और इसी के कारण ये परागकण जो होते हैं ये लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं, जीवाश्म रूप से सुरक्षित रहते हैं, गलते नहीं है, सड़ते नहीं है। ठीक इसके अंदर की तरफ एक सेलुलोज और पेक्टिन की परत पाई जाती है जिसको अंतःचोल कहते हैं, इंटाइन कहते हैं। ये बहुत ही कोमल लचीली परत होती है। तो इस तरह की दो परतें तो ये हो गई। इसके अंदर जो कोशिका द्रव्य या जीवद्रव्य भरा हुआ है उसमें वो दो भागों में बटा रहता है, यानी उसकी पूरी कोशिका फिर विभाजित होकर दो कोशिकाओं में बढ़ जाती है। तो एक जो बड़ी कोशिका होगी उसको तो काय कोशिका कहेंगे। ये जो आप देख रहे हो ये पूरी बड़ी कोशिका, ये पूरी जो बड़ी है सबसे बड़ी ये काय कोशिका कहलाती है। और ये इसके अंदर जो छोटी सी एक तर्कुरूपी या कर्मी रूपी कोशिका तैर रही है, उसको अपन कहेंगे जनन कोशिका। ये देखो आगे जो जनन कोशिका है ये आगे चलकर नर युग्मक बनाएगी, दो दो नर युग्मक बनाएगी। ये कोशिका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पढ़ लेते हैं अपने इसके बारे में, देखो फटाफट। प्रत्येक परागकण स्पष्ट रूप से एक भित्ति से ढका रहता है जो दो स्तरों में बटी होती है। इसकी बाहरी भित्ति को बाह्य चोल या एक्साइन कहते हैं और आंतरिक भित्ति को अंतःचोल या इंटाइन कहते हैं। ये यहाँ तक तो बात आपके समझ आएगी। अब बाह्य चोल को पढ़ लेते हैं। देखो बाह्य चोल ये कठोर बाहरी भित्ति होती है जो स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है। ये स्पोरोपोलेनिन सबसे हार्ड एक कार्बनिक पदार्थ होता है, मुख्य रूप से फैटी सब्सटेंस होता है। ये जो वसी स्पोरोपोलेनिन होता है ये कैसा होता है? ये वसीय पदार्थ होता है। मुख्य रूप से ये फैटी एसिड से बना होता है, इसलिए ये वसीय पदार्थ होता है। इसके अलावा इसके साथ और भी कई पदार्थ जुड़े हुए रहते हैं, तो ये कि बहुलक होता है। ये क्या होता है? बहुलक। और इसकी प्रकृति कैसी होती है? ये वसीय पदार्थ इसकी प्रकृति होती है, फैटी इसकी प्रकृति होती है। तो स्पोरोपोलेनिन से ढकी रहती है। बाह्य चोल इसी स्पोरोपोलेनिन के कारण जालिकावत, धारीदार या कांटेदार इत्यादि प्रकार की रचना लिए हुए होता है। रचना का मतलब है इस पर डिजाइन बनी होती है, ये डिजाइन बनी हुई है। जैसे कांटेदार कुछ पर धारीदार होता है, कुछ पर जालिकावत होता है, जाल सा बना रहता है, कुछ पर कांटेदार बनी होती है, कुछ पर धारीदार बना होता है। तो ये जो बाह्य चोल है स्पोरोपोलेनिन के कारण बना हुआ है। देखिए बाह्य चोल एक विशेष रासायनिक पदार्थ से बना होता है जिसको हम स्पोरोपोलेनिन कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पोरोपोलेनिन। तो हम इसको स्पोरोपोलेनिन कह रहे हैं। यह सर्वाधिक प्रतिरोधक कार्बनिक पदार्थ होता है। सर्वाधिक प्रतिरोधक कार्बनिक पदार्थ है। ये प्रतिरोध करता है, चाहे वो तापमान हो, चाहे वो अम्ल हो या क्षार हो, सबका प्रतिरोध करता है। इस पर कोई असर नहीं होता उनका। तो ये एक बहुत ही स्पेशल पदार्थ का बना हुआ है बाह्य चोल, और ये एक बहुत ही बढ़िया प्रतिरोधक कार्बनिक पदार्थ होता है। ये उच्च तापमान, सांद्र अम्लों, क्षारों से सुरक्षित रहता है। मतलब इस स्पोरोपोलेनिन के ऊपर उच्च तापक्रम का, सांद्र अम्लों का, क्षारों का कोई प्रभाव नहीं होता। यदि हम परागकणों को अम्ल में डाल दें, क्षार में डाल दें या गर्म उच्च तापक्रम पर रख दें तो भी परागकण पर कोई असर नहीं होगा, परागकण नष्ट नहीं होगा, क्योंकि उस पर स्पोरोपोलेनिन का आवरण चढ़ा हुआ होता है बाह्य चोल के रूप में। इसी के कारण परागकणों में प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है। ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि परागकण प्रतिरोधक क्यों होते हैं, उसका कारण है स्पोरोपोलेनिन। और स्पोरोपोलेनिन क्या होता है? एक बहुलक होता है, हार्ड बहुलक होता है, कठोर होता है और ये एक स्टेबल होता है। मतलब इसका एक प्रतिरोधक कार्बनिक पदार्थ है, किसी भी अम्ल या क्षार या उस तापक्रम पर इस पर कोई असर नहीं होता है।
पराग देखो, इसी कारण परागकण प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है। परागकणों का भौतिक या जैविक अपघटन नहीं होता है। भौतिक मतलब किसी भी विकिरण से, अम्ल से, क्षार से, तापमान से, वर्षा से, बर्फ से या कोई भी जीवाणु है, कवक है, इनसे इस पर कोई असर नहीं होता है, यानी ये इसका परागकणों का अपघटन नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इस पर स्पोरोपोलेनिन का आवरण चढ़ा हुआ है। परागकण लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं। परागकण लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं, यानी जीवाश्म रूप में, जीवाश्म रूप से ये सुरक्षित रहते हैं। तो उसका कारण क्या है? स्पोरोपोलेनिन ही है। अभी तक ऐसा कोई भी एंजाइम नहीं है जो स्पोरोपोलेनिन का निम्नीकरण यानी अपघटन कर सके, जो स्पोरोपोलेनिन को नष्ट कर सके या हटा सके परागकण पर से। ऐसा अभी तक कोई एंजाइम हमें प्राप्त नहीं हुआ है या हमारे पास ऐसा कोई एंजाइम नहीं है। देखिए, परागकण के बाह्य चोल में छोटे छोटे स्पष्ट छिद्र या द्वारक पाए जाते हैं। अभी छिद्र कहा था तो, तो हम उनने उनको कहा था जनन छिद्र या जर्म पोर कहते हैं। तो ये जो अभी अपन चित्र में देख रहे थे कि ये कुछ स्थानों पर स्पोरोपोलेनिन का आवरण नहीं पाया जाता है और स्पोरोपोलेनिन का आवरण नहीं है तो वहाँ पर एक छिद्र जैसी रचना बन गई है, जैसे वन टू थ्री, तो एक छिद्र जैसी रचना बन गई। इन छिद्रों को अपन जनन छिद्र कहते हैं। यहाँ पर स्पोरोपोलेनिन का आवरण नहीं होगा। अब ये जनन छिद्र क्या काम करेंगे, तो जनन छिद्र देखो, जब ये परागकण अंकुरण होगा तो यहाँ से जो ये अंतःचोल है, ये अंतःचोल यहाँ से बाहर निकलेगी और बाहर निकलकर परागकण का निर्माण करेगी। अभी आपको बताते हैं देखो किस तरह से निकलती है। तो बाह्य चोल में छो-, छोटे छोटे स्पष्ट छिद्र या द्वारक पाए जाते हैं जिनको जनन छिद्र कहते हैं। प्राय द्विबीजपत्री जो पादप होते हैं उनके परागकणों में तीन जनन छिद्र होते हैं, जैसे हमने द्विबीजपत्री का बनाया है परागकण, और एक बीजपत्री पादपों के परागकणों में प्राय एक जनन छिद्र पाया जाता है, एक ही जनन छिद्र मिलेगा। और द्विबीजपत्री पादपों के परागकणों में तीन तीन जनन छिद्र पाए जाते हैं। बाह्य चोल में जहाँ जनन छिद्र होते हैं वहाँ पर स्पोरोपोलेनिन अनुपस्थित होता है, तो स्पोरोपोलेनिन नहीं है वहाँ पर। तो प्रश्न ये भी एक इम्पोर्टेंट आता है कि परागकण के उस भाग को क्या कहते हैं जहाँ पर स्पोरोपोलेनिन नहीं पाया जाता है या स्पोरोपोलेनिन अनुपस्थित होता है, तो उसको अपन जनन छिद्र या जर्म पोर कहते हैं। अभी इसका बात है कि इस जनन छिद्र का क्या कार्य है, तो ये कार्य आ गया। देखो, परागकण के अंकुरण के समय अंतःचोल परागनलिका के रूप में इन्हीं जनन छिद्रों से बाहर निकलता है। कैसे निकलता है कि जैसे ये, ये आपका परागकण है और इसके ऊपर ये बाह्य चोल है, तो यहाँ से जैसे को, कोई ये परागकण अंकुरित होगा तो ये जो अंतःचोल अंदर वाला ये बहुत ही कोमल लचीला होता है, इसलिए ये यहाँ से बाहर निकलेगा और इस तरह से एक पराग नलिका निकालेगा इस तरह से। तो इसके अंदर ये जो जनन कोशिका है ये इसका कोशिका द्रव्य इसके अंदर आ जाएगा और ये जनन कोशिका भी इसके अंदर आ जाएगी और फिर आगे चलकर ये दो नर युग्मकों का निर्माण करेगी। तो ये जो जनन छिद्र होते हैं इन्हीं से ये पराग नलिका निकलती है। ये नली जो निकल रही है इसको क्या बोलेंगे, पराग नलिका। अब होता क्या है कि ये पराग जैसे ये अंडाशय है और ये बीजांड है, इसमें अंडकोशिका होती है, ये यहाँ पर द्वितीय केंद्र हुआ। तो यहाँ पर जब ये परागकण यहाँ पर आकर यहाँ पर आकर गिरा है परागकण तो यहाँ से परागनलिका निकलेगी और परागनलिका वृद्धि करते हुए बीजांड के अंदर प्रवेश करेगी इस तरह से। ये परागनलिका इसमें है वो नरयुग्मक आते रहेंगे और यहाँ पर इसका बीजांड में इसका निषेचन किया जाएगा। तो ये जो परागनलिका आ रही है इसका निर्माण अंतःचोल करती है और अंतःचोल कहाँ से निकलती है बाहर परागकण में, ये जनन छिद्रों से बाहर निकलती है, यहाँ से बाहर निकल रही है। ये जो परागकण का अंकुरण हो गया इसको अपन बोलते हैं नरयुग्मकोद्भिद का विकास, नरयुग्मकोद्भिद का विकसित रूप, ये विकसित रूप है। देखिए हम ये तो कह रहे हैं कि परागकण के अंकुरण के समय अंतःचोल परागनलिका के रूप में इन्हीं जनन छिद्रों से बाहर निकलती है। तो ये हो गया बाह्य चोल, हमने पूरा लिखा है इसके अंदर बाह्य चोल में कि आगे भी आपके काम आता रहेगा कि इस, इसका मेन बात यह है कि बाह्य चोल कठोर भाग परत होती है, ये स्पोरोपोलेनिन की बनी होती है और स्पोरोपोलेनिन एक हार्डेस्ट और बहुत ज़्यादा प्रतिरोधक कार्बनिक पदार्थ एक बहुलक होता है जिसके रूप जो कि जिसकी प्रकृति वसीय प्रकृति होती है, एक वसीय पदार्थ होता है ये। इसके साथ साथ अन्य पदार्थ जुड़े रहते हैं और एक कठोर और एक मजबूत प्रतिरोधक क्षमता वाला पदार्थ होता है जिसके कारण से परागकण लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं। इनका कोई भी जीवाणु या कवक या कोई भी भौतिक घटक इसका अपघटन नहीं कर पाता और ये लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं। तो अगर हम एक बार तो हम परागकणों को निगल भी जाएं और हमारे ये पेट में चला जाए तो भी अम्ल से ये इनका पाचन नहीं होगा क्योंकि स्पोरोपोलेनिन इनके ऊपर आवरण बना रहा है। दूसरा अपन देख लेते हैं अंतःचोल। ये देखिए ये है अंतःचोल दूस, दूसरे नंबर का अंतःचोल। जैसा कि आपके बताया ये परागकण की आंतरिक भित्ति को अपन अंतःचोल कहते हैं। ये पतली होती है, देखो कोमल भित्ति होती है, पतली कोमल होती है। ध्यान रखिएगा ये सेलुलोज और पेक्टिन की बनी होती है। अब सेलुलोज और पेक्टिन होता है, ये सेलुलोज के रेशे होते हैं और पेक्टिन उसके अंदर उसको जोड़ने का काम करता है। तो एक कोमल एक परत बनती है सेलुलोज और पेक्टिन से, तो इस कारण से अंतःचोल एक कोमल लचीली परत बनाती है जिसको अपन अंतःचोल कहते हैं। यह पूरे परागकण पर सतत रूप से पाई जाती है। कैसे कि जैसे ये पूरे परागकण पर थी, लेकिन यहाँ पर हमने जब इसका बाह्य चोल बनाया तो उसमें कुछ जगह पर हमने बाह्य चोल नहीं बनाया, उन वहाँ पर क्या पाए जाते हैं, जनन छिद्र पाए जाते हैं। तो ये देखिए ये जो अंतःचोल होती है पूरे परागकण पर सतत रूप से पाई जाती है।
परागकण के अंदर प्रचुर मात्रा में जीवद्रव्य होता है जो प्लाज्मा कला से घिरा होता है। अब जो जीवद्रव्य होता है उसके चारों ओर कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली होती है, उसमें एक स्पष्ट केंद्रक पाया जाता है। जब परागकण पूर्ण रूप से परिपक्व हो जाता है, देखो अपन परिपक्व परागकण बनाया था हमने वहाँ पर, तो जब परागकण पूरी तरह से परिपक्व हो जाता है तब इसमें दो कोशिकाएं बन जाती है। तो एक कोशिका को तो हमने क्या कहा, काय कोशिका, और दूसरी कोशिका को हमने क्या कहा, जनन कोशिका। तो काय कोशिका तो बहुत बड़ी थी, जनन कोशिका छोटी वाली थी। चित्र को देखिए आप। अब काय कोशिका के बारे में पढ़ लेते हैं। देखो काय कोशिका क्या है, ये काय कोशिका एक कोशिका बड़ी होती है। बड़ी कैसे, जैसे ये हमने चित्र बनाया था तो ये, ये था इसके अंदर, ये जैसे इसका बाह्य चोल, और इसमें ये छोटी वाली कोशिका तो थी जनन कोशिका, ये तो कौन सी थी, जनन कोशिका। और ये जो बड़ी वाली दिख रही है आपको, पूरी बड़ी जो जनन कोशिका इस काय कोशिका के कोशिका द्रव्य में तैरती रहती है, ये बड़ी वाली क्या कहलाएगी, काय कोशिका। तो देखिए काय कोशिका ये बड़ी होती है, इसमें कोशिका द्रव्य भी अधिक होता है, जैसे इसमें बड़ी इसलिए कोशिका द्रव्य ज़्यादा होने वाला ही है। इसमें आरएनए और प्रोटीन भी ज़्यादा होता है। प्रचुर मात्रा में संचित भोजन और एक बड़ा अनियमित आकृति का केंद्रक होता है। हमने अनियमित आकृति का केंद्रक बनाया था, इसमें एक बड़ा अनियमित आकृति का केंद्रक पाया जाता है और जितने भी कोशिकांग है उनकी संख्या भी इसमें ज़्यादा होती है। तो एक बड़ी कोशिका है, कोशिका द्रव्य ज़्यादा है, अन्य भोज्य पदार्थ पोषक पदार्थ इसमें भरे हुए हैं, अनियमित आकार का इसमें केंद्रक है। दूसरी कोशिका देखिए, छोटे वाली कोशिका, जिसको हम क्या कह रहे हैं, जनन कोशिका। तो ये जो इसके अंदर तर्कुरूपी या जो कृमि रूपी कोशिका तैर रही है इसको अपन कहेंगे जनन कोशिका। अब देखो ये बनी कैसे, तो उसके बारे में आपको बता देते हैं कि ये बनी कैसे। जैसे ये परागकण था, इसके ऊपर ये बाह्य चोल था, पहले इसमें एक ही केंद्रक था, धीरे धीरे इसमें क्या हुआ कि इस परागकण के अंदर एक लेंस के आकार की कोशिका बनी, इनके दोनों कोशिकाओं के बीच में एक भित्ति बन गई, तो दोनों कोश केंद्रक भी विभाजित हो गया दोनों का, और इस तरह से दो कोशिकाएं बन गई इसके अंदर। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, ये लेंस के आकार की कोशिका है वो धीरे धीरे इस जो अंतःचोल है इस अंतःचोल से हट गई, अलग हो गई, और अलग होकर पहले तो इस तरह से ये इस हटती हटती इस गुंबदाकार होगी, फिर इस तरह से अंत में क्या होने वाला है कि अंत में ये यहाँ से देखिए इस अंतःचोल से हट जाएगी और इस तरह से अलग होकर इस तरह की संरचना धारण कर लेगी। तो ये तो एक जनन कोशिका बन गई और ये बड़ी वाली एक काय कोशिका बन गई। तो जनन कोशिका देख लेते हैं, छोटी और कम कोशिका द्रव्य वाली कोशिका होती है जो काय कोशिका जो काय कोशिका के जीव द्रव्य में ही तैरती रहती है, तो उसी में तैर रही है ये। जनन कोशिका तर्कु आकृति की या कृमि रूपी आकृति की होती है। इसका ये जो स्पेशल आकार है इसलिए होता है ताकि ये परागनलिका में आगे मूव कर सके, गति कर सके। घने जीव द्रव्य युक्त और एक केंद्रक वाली कोशिका होती है। तो ये याद रखिएगा, ये तर्कु रूपी या कृमि रूपी कोशिका होती है। घना इसमें जीव द्रव्य पाया जाता है और केंद्रक, एक केंद्रक इसके अंदर पाया जाता है। याद, एक चीज़ जरूर याद रखना, कोशिका द्रव्य दोनों में फ़र्क क्या है। अगर दोनों में अंतर पूछ ले तो आप ये लिख सकते हो कि ये बड़ी कोशिका होती है, ये छोटी कोशिका होती है। इसमें कोशिका द्रव्य ज़्यादा होता है, इसमें कोशिका द्रव्य कम होता है। काय कोशिकाओं में आरएनए प्रोटीन ज़्यादा होते हैं, जनन कोशिका में आरएनए प्रोटीन कम होते हैं। काय कोशिका में पोषक पदार्थ तत्व ज़्यादा होते हैं, इसमें कम होते हैं। काय कोशिका में कोशिकाओं की संख्या ज़्यादा होती है, जनन कोशिकाओं में कोशिकाओं की संख्या कम होती है। काय कोशिका का केंद्रक है वो अनियमित आकृति का होता है, जनन कोशिका केंद्र है वो अंडाकार आकृति का होता है। काय कोशिका, हाँ ये है, काय कोशिका का जो कोशिका द्रव्य है वो परागनलिका के निर्माण में सहायक है और जनन कोशिका नरयुग्मक बनाने में सहायक है। अब दोनों में समानता क्या है? तो समानता ये है कि दोनों परागकण में पाई जाती है और दोनों में डीएनए की मात्रा बराबर होती है, ये एक विशेषता है इनकी। बाकी चीज़ें इनमें कम ज़्यादा होती है लेकिन डीएनए की मात्रा है वो दोनों में बराबर पाई जाती है। अब देखिए होने वाला क्या आगे कि जनन कोशिका से ही एक इम्पोर्टेंट बात है, समसूत्री विभाजन द्वारा दो अंडाकार नरयुग्मकों का निर्माण होता है। नरयुग्मक समान आकृति के और अचल होते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा यहाँ पर कि ये जनन कोशिका का मुख्य काम क्या हो गया आगे जाके। काय कोशिका का तो मुख्य काम क्या है, परागनलिका के निर्माण में मदद करना, उसमें कोशिका द्रव्य जाएगा। जबकि जनन कोशिका का मुख्य कार्य है समसूत्री विभाजन द्वारा दो अंडाकार नरयुग्मकों का निर्माण करना। तो नरयुग्मक कौन बना रही है, परागकण की कौन सी कोशिका नरयुग्मक बना रही है, जनन कोशिका। और ये नरयुग्मक समान आकृति के अचल होते हैं। देखिए इनकी आकृति समान होती है लेकिन आकार समान नहीं होता है, ये याद रखिएगा। दोनों की आकृति अंडाकार होती है, हम ये बोल रहे हैं, लेकिन इनका आकार छोटा बड़ा होता है। एक छोटा होता है तो दूसरा नरयुग्मक थोड़ा बड़ा होता है। आकार छोटा बड़ा होता है लेकिन आकृति दोनों की अंडाकार होती है और दोनों अचल होते हैं। अब देखिए स्थिति क्या है। अब एक नोट डाल के हमने एक स्पेशल पॉइंट लिखा है इसमें कि लगभग 60 परसेंट आवृतबीजी पादपों में, लगभग 60 परसेंट आवृतबीजी पादपों में परागकण दो कोश की अवस्था, यानी परागकण में दो कोशिका कब होती है, जब काय कोशिका और जनन कोशिका बन जाती है। तो 60 प्रतिशत आवृतबीजी पादपों में क्या होता है, परागकण दो कोश की अवस्था से ही परागकोश से बाहर आते हैं, अर्थात झड़ते हैं। मतलब परागकण परिपक्व होकर जब परागकोश का स्फुटन होता है और बाहर निकलते हैं वर्तिकाग्र पर पहुंचने से पहले, तो वो दो कोश की अवस्था के अंदर रहते हैं।
कितने प्रतिशत पौधों में? साठ प्रतिशत पौधों में। जबकि लगभग चालीस प्रतिशत पादपों में परागकण तीन कोश की अवस्था में ही आ जाता है, यानी काय कोशिका और दो नरयुग्मक पहले ही बन जाते हैं और परागकोश से बाहर आते हैं तब अथा अथवा झड़ते हैं। तो साठ प्रतिशत पादपों में क्या होता है? साठ प्रतिशत आवृत्ति पादपों में परागकण दो कोश की अवस्था यानी कायिक और जनन कोशिका में परागकोश से बाहर आते हैं यानी झड़ते हैं। बाकी चालीस परसेंट पादपों में परागकण तीन कोश की अवस्था यानी तीन कोशिका कब बनी? एक तो काय कोशिका और दो नरयुग्मक बन गए। में परागकोश से बाहर निकलते हैं या आते हैं अथवा झड़ते हैं। तो हुआ क्या, साठ प्रतिशत के अंदर तो जैसे ये एक पौधे की इस तरीके से जायांग है या अंडप है, तो यहाँ पर ये परागकण, ये परागकण है, ये इसको यहाँ आना है और ये इस परागकोश के स्फुटन से बाहर निकल रहा है ये परागकण। तो इस परागकण में जब ये परागकोश से बाहर निकलता है तब इसमें साठ परसेंट पौधों में तो इसमें दो कोशिकाएं रहती है। कितनी कोशिकाएं रहती है? दो कोशिकाएं, कायिक और जनन कोशिका। चालीस परसेंट के अंदर क्या होता है, इसके अंदर कायिक कोशिका तो होती है, इसके अलावा इसके अंदर दो नरयुग्मक और बन जाते हैं, अर्थात तीन कोशिकाएं बन जाती है। कितनी कोशिकाएं बन जाएगी? तीन कोशिकाएं। ये बड़ी वाली तो कायिक कोशिका और ये दो छोटी नरयुग्मक, दो छोटी छोटी कोशिका। तो ये है कि साठ परसेंट में तो दो कोशिका अवस्था के अंदर परागकण बाहर निकलते हैं, चालीस परसेंट पादपों में तीन कोशिका अवस्था में परागकण परागकोश से बाहर निकलते हैं, अर्थात झड़ते हैं। अब पढ़ रहे हैं भाई एक स्पेशल पॉइंट है पराग एलर्जी। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पराग एलर्जी। एलर्जी आप जानते हो कि जब शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र अति अति संवेदनशील हो जाता है तो एलर्जी का कारण बनता है। तो कई ये व्यक्तियों में देखने को मिलता है कि एक विशेष मौसम में जब परागकण निकलते हैं कुछ पौधों के, तो उस टाइम एक विशेष मौसम में बहुत सारे लोगों को एलर्जी हो जाती है। उसमें नाक में पानी बहने लगता है या उसमें दमा का शिकार हो जाता है, उसकी श्वसन में पीड़ा होती है, तो कुछ बुखार आने लगती है, तो वो उसके कारण पराग एलर्जी का कारण होता है। और जब ये परागकण ख़त्म हो जाते हैं, इनका जो जीवन काल पूरा हो जाता है या निषेचन की प्रक्रिया संपन्न हो जाती है, तो एलर्जी अब ऑटोमेटिक ठीक हो जाती है। तो ये पराग एलर्जी क्या है, देखो अनेक पादपों के परागकण कुछ लोगों में एलर्जी का कारण बनते हैं, जिनके कारण एलर्जी श्वसन संबंधी विकार, श्वसन संबंधी विकार का मतलब है हमारे सांस नली या श्वसनी है उनमें सूजन आ जाती है और सांस लेने में दिक्कत आती है, तो एलर्जी श्वसन संबंधी विकार पैदा हो जाते हैं। जैसे दमा पैदा हो गया, श्वसनी शोध जो श्वसनी होती है उसमें सूजन आ जाती है तो उसके अंदर फिर सांस लेने में दिक्कत आएगी। ज्वर यानी बुखार भी आ जाती है कई लोगों में तो एलर्जी के कारण। तो ये सब परागकणों के कारण होता है। जैसे उदाहरण है कुछ पादपों के गाजर घास, जिसको पार्थेनियम और इसका पूरा नाम है पार्थेनियम हिस्ट्रोफोरस, हिस्टेरोफोरस, ये एक विदेशी पादप है।
इसके अलावा चिनोपोडियम जो हमारे यहाँ बहुत होता है, इसको अपन चीलवा बोलते हैं, चिनोपोडियम, जवार, जवार की फसल, इनके जो परागकण होते हैं वो मानव में एलर्जी का कारण बनते हैं या पराग एलर्जी इनसे होती है। अब ये गाजर घास या पार्थेनियम सबसे महत्वपूर्ण पादप है पराग एलर्जी के लिए। तो ये एक खरपतवार के रूप में उगता है। तो ये एक विदेशी पादप है। तो हुआ क्या था कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो उसके बाद में हमारे देश में अनाज की भयंकर समस्या थी। तो इतनी बड़ी जनसंख्या का पेट भरने के लिए भारत सरकार ने विदेशों से गेहूं आयात किया था। तो स्पेशली जो यूएसए था अमेरिका, उससे गेहूं मंगवाया गया और उसके साथ ये गाजर घास के जो परागकण या इसके जो बीज थे वो यहाँ पर उस गेहूं के साथ भारत में आ गए और आज ये एक बड़ी समस्या बन चुका है क्योंकि ये एलर्जी का कारण बनता है। और ये एक पा, इसमें एक पार्थेनियम पा जैसे पार्थेनियम है तो इसमें एक पार्थेनिन नामक का एक जहरीला पदार्थ होता है। तो इसको कोई भी मवेशी भी नहीं खाता है और अगर ये मानव की त्वचा को टच करता है तो वहाँ पर भी ये पराग एलर्जी का कारण बनता है। तो एक हानिकारक खरपतवार के रूप में ये एक समस्या पैदा हो गई है, गाजर घास या पार्थेनियम, इसको कांग्रेस घास भी कहा जाता है। तो ये जब गेहूं का आयात किया गया तो उसके साथ ये गाजर घास हमारे देश में इसकी एंट्री हुई थी और आज ये हमारे लिए समस्या बन चुका है पराग एलर्जी के रूप में। तो ये पराग एलर्जी के बारे में आपको ध्यान रखना है। इसका गाजर घास इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसकी जो पत्तियां होती है वो गाजर के पौधे की तरह बारीक बारीक इसकी पत्तियां हैं। पार्थेनियम स्ट्रोफोरस इसका वैज्ञानिक बोटनिकल नेम है, तो ये भी आपको याद रखना है। चिनोपोडियम और जवार ये अपने मुख्य रूप से भारत के अंदर अपन मुख्य रूप से ये पाए जाते हैं। अब देख लेते हैं एक और स्पेशल पॉइंट, पराग इस एलर्जी का आखिर कारण क्या है। तो पराग एलर्जी का कारण क्या है, तो देखिए पराग एलर्जी का कारण क्या होता है। ये जो परागकण होते हैं, इन परागकण में देखिए ये गुहाएं होती है, खाली जगह होती है, ये बाह्य चोल के अंदर ये खाली जगह होती है। तो इस खाली जगह में क्या होती है, प्रोटीन भरी होती है। क्या भरी होती है, प्रोटीन। और ये प्रोटीन कौन बनाती है, ये टेपिटम कोशिकाएं बनाती है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण कोशिकाएं होती है, जो परागकणों का पोषण देती है। तो ये जो टेपिटम की कोशिकाएं ये प्रोटीन बनाती है, ये प्रोटीन इन गुहाओं के अंदर भर जाती है। अब जैसे ये परागकण परागकोश से बाहर निकलते हैं और वातावरण के नमी के संपर्क में आते हैं तो ये प्रोटीन है वो बाहर निकलकर वातावरण में फैल जाती है और यही फिर पराग एलर्जी का कारण बनती है। तो देखिए टेपिटम कोशिका पराग एलर्जी का कारण क्या है, तो टेपिटम कोशिकाओं द्वारा निर्मित प्रोटीन, पराग एलर्जी का कारण होती है। परागकणों के बाह्य चोल में उपस्थित खाली स्थानों या गुहाओं में टेपिटम कोशिकाओं द्वारा निर्मित प्रोटीन भरे होते हैं। जल के संपर्क में आकर ये प्रोटीन बाहर निकलकर वातावरण में फैल जाते हैं और इससे पराग एलर्जी होती है। तो जैसे ये प्रोटीन नमी के संपर्क में, हमारे वायुमंडल में नमी होती है, आर्द्रता होती है, उसके संपर्क में आकर ये प्रोटीन बाहर निकल जाएंगे और फिर वातावरण में फैलकर, पर्यावरण में फैलकर पराग एलर्जी का कारण बनेंगे। अब इसको बचने का उपाय यही है कि हमें एक मुंह और नाक को एक पर मास्क का यूज करें या उसको ढक कर रखें, तब ये उस मौसम में हमें पराग एलर्जी से बचा सकता है। अब आते हैं पराग उत्पाद। देखिए तो पराग उत्पाद, पराग उत्पाद यानी पोलन प्रोडक्ट क्या होते हैं? परागकणों द्वारा बनाए गए उत्पाद को क्या कहते हैं? पराग उत्पाद। मतलब परागकणों से बनाए हुए उत्पाद परागकण कहलाते हैं। तो जो परागकण होते हैं, हमने कहा कि जैसे काय कोशिका है तो उसमें बहुत सारे पोषक पदार्थ भरे होते हैं, पूरे परागकण में पोषक पदार्थ भरे होते हैं और प्रचुर मात्रा में पोषक तत्व भी होते हैं। बस इसी के कारण से इनको कई व्यक्ति हैं वो पोषक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए परागकणों में भरपूर मात्रा में पोषक पदार्थ भरे होते हैं, अतः परागकणों से पोषक पदार्थों युक्त पराग उत्पाद बनाए जा रहे हैं, जैसे पराग की गोलियां, पराग सिरप, क्रीम। ये गोलियां आती है परागकणों से बनी हुई, सिरप आती है पीने की, और आजकल तो क्रीम भी आने लगी है, तो वो क्रीम त्वचा पर लगाई जाती है, उसमें पोषक पदार्थ रहते हैं, त्वचा कोमल रहती है, स्वस्थ रहती है। तो ऐसी पराग पोलन क्रीम भी बाज़ार में उपलब्ध है। ये उत्पाद शरीर को ऊर्जा देते हैं और पोषक पदार्थों की पूर्ति करते हैं। पश्चिमी देशों में देखो, जो पश्चिमी देश हैं, वेस्टर्न कंट्री है, उनके अंदर पराग उत्पादों को खिलाड़ियों, जो प्लेयर्स होते हैं, धावक होते हैं दौड़ने वाले, और जो घोड़े होते हैं, उनकी कार्य दक्षता बढ़ाने के लिए दवाई के रूप में दिया जाता है। तो पराग से बने हुए उत्पाद उनको दिए जाते हैं ताकि उनमें स्फूर्ति आ सके, उनकी कार्य क्षमता बढ़ सके। तो पराग कणों से पोषक पदार्थ बनाए जाने लगे हैं, ऐसे उत्पाद बनाए जाने लगे हैं, क्योंकि परागकणों के अंदर पोषक पदार्थ भरे हुए रहते हैं और उनका उपयोग करके कई ऐसे प्रोडक्ट प्राप्त कर लिए गए हैं और आज उनको मानव उसको इस्तेमाल करता है, जो कि गोलियों के रूप में, सिरप के रूप में या क्रीम के रूप में उनका इस्तेमाल किया जाता है। अब इसका एक लास्ट टॉपिक पढ़ लेते हैं अपन, परागकणों का जीवन काल। देखिए परागकण जब परागकोश से निकलकर वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं तो अब निषेचन से पहले उसका कितना जीवन काल होता है या कितने समय तक वो निषेचित कर सकता है। तो परागकणों का जीवन काल का मतलब है परागकण अंकुरित होकर निषेचन कर सके, तो वो उसके लिए कितना टाइम है, या वो एक घंटे का है या एक महीने का है या एक साल का है, कितने दिनों तक एक परागकण जनन कर सकता है, तो निषेचन कर सकता है, तो उसका वो जीवन काल होता है। तो देखिए अलग अलग पादपों के परागकणों का जीवन काल भी अलग अलग होता है।
जैसे अनाज, जैसे धान यानी चावल, गेहूं के परागकणों का जीवन काल 30 मिनट होता है, यानी आधे घंटे होता है। आधे घंटे के बाद में इनका जीवन काल है वो पूरा हो जाता है, यानी ये नष्ट हो जाते हैं, निषेचन करने लायक नहीं होते हैं। तो आधे घंटे के अंदर अंदर 30 मिनट के अंदर अंदर इनका निषेचन हो जाना चाहिए। रोजेसी जैसे गुलाब है, लेग्यूमिनेसी कुल जैसे जिसको मटर कुल भी कहते हैं, सोलेनेसी कुल जिसको आलू, मिर्च, टमाटर, बैंगन, ये जो इसमें पौधे आते हैं सोलेनेसी कुल में, इन कुलों के पादपों के परागकणों का जीवन काल कई महीनों तक होता है। तो इनके जो परागकण है वो कई महीनों तक भी निषेचन करने की क्षमता रखते हैं, कई महीनों के बाद में भी निषेचन कर सकते हैं। अब क्या, अभी एक ही बात और होती है, क्या हम परागकणों का स्टोर कर सकते हैं क्या? जैसे ब्लड बैंक के अंदर ब्लड का स्टोर किया जाता है, उसी तरह से क्या हम परागकणों का भी एक जगह इनको भंडारण कर सकते हैं कि जैसे एक बीज भंडार में बीजों का भंडारण करते हैं तो क्या परागकणों का भंडारण कर सकते हैं? तो हम कर सकते हैं। तो इसके लिए एक स्पेशल मेथड है, परागकणों को द्रव नाइट्रोजन होती है और minus one ninety six, minus एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस तापक्रम में, ये माइनस में है, ये ध्यान रखिएगा, माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस और द्रवित नाइट्रोजन में अनेक वर्षों तक सुरक्षित रखा जा सकता है। ऐसे संरक्षित परागकणों का भंडारण पराग बैंक के रूप में किया जाता है। तो इनको इसी प्रक्रिया में जिसको अपन क्या कहते हैं, इसको क्रायो प्रिजर्वेशन या संरक्षण भी कहते हैं। क्या कहते हैं इस प्रक्रिया को, क्या बोलते हैं? क्रायो संरक्षण। तो ऐसे संरक्षित परागकणों का भंडारण पराग बैंक के रूप में किया जाता है। जब भी आवश्यकता होती है, अब जब भी हमको ज़रूरत पड़ेगी कि हमें ये परागकण चाहिए तो उस पर उसकी सूचना लिखी होती है और वहाँ से हम क्या करते हैं, उस पराग बैंक से भंडारित परागकणों का उपयोग फसल प्रजनन कार्यक्रम में किया जाता है। कि जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है तो मान लीजिए एक बर्तन है, उसके अंदर ये परागकण रखे हुए हैं और उसके ऊपर ये बिल्कुल पैक है और उस पर लिखा हुआ है कि ये इस प्लांट के परागकण है, तो वहाँ से हम इस जो बर्तन है जहाँ से परागकण रखे हुए हैं वहाँ से परागकण लेकर हम संबंधित पादप पर छिड़क देंगे और प्रजनन की प्रक्रिया को संपन्न करवाएंगे। तो इसी के साथ हमारा जो पुष्प का नर जनन अंग था वो कंप्लीट होता है। हमने नर जनन अंग पूरा पढ़ लिया है और नेक्स्ट वीडियो में हम मादा जनन अंग की चर्चा करेंगे, मादा युग्मकोद्भिद की चर्चा करेंगे। तो अभी जनन अंग हमारा इस पार्ट का पूरा हो चुका है। तो, तो ये था अपन का एक महत्वपूर्ण टॉपिक और नेक्स्ट टॉपिक को हम अगले वीडियो के अंदर देखेंगे। अभी तक जो भी विद्यार्थी अपने चैनल को देख रहे हैं वो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपका नए जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिल जाएगा। आशा आपको वीडियो पसंद आया होगा। अपने वीडियो को ज़रूर लाइक भी कीजिए।